एतिहासिक स्थलों की आकरशक दुनिया की खोज के लिए समर्पित हमारे युट्यूग चैनल में इतिहास के प्रती उत्साही साथी आपका स्वागत है आज हमारे पास आपके लिए एक प्रीट है क्योंकि हम मध्यप्रदेश भारक के दिल की भूमी के प्रसिद किलों की खोज के लिए एक आभासी यात्रा शुरू करते हैं जो समय की कसोटी पर खरे उत्रे हैं और राजवन्शों के उत्थान और पतन के गवाह हैं तो अपनी सीट की पेटी बांध लें क्योंकि हम आपको मध्यप्रदेश के प्रसिद किलों के माध्यम से एक अविस्मनिय सासिक यात्रा पर ले जा रही हैं ग्वालियर का किला हमारा पहला पड़ा ग्वालियर का किला है जो वास्तुकला और इतिहास का एक सच्चा चमतकार है ग्वालियर शहर में स्थित यह किला तोमरवंश, मुगलो और मराठों के शासन का गवाह रहा है इसकी भव्य संग्रचना एक पहाड़ी पर खड़ी है जो आसपास के परिद्रिश्य के लुभावने द्रिश्य प्रस्तुत करती है आईए किले के केंद्र में गोता लगाएं और इसके शांदार महलों, मंदिरों और दिल्चस्ट किम्बदंतियों का पता लगाएं मान सिंह पैलेस, तेली का मंदिर और सास बहु मंदिर किले के अंदर हम अपने जटल डिजाइन और शाही आकर्शन के साथ विसमेकारी मान सिंह पैलेस पाते हैं यह महल कभी शासकों के निवास के रूप में कार्य करता था और राजपूत और इसलामी स्थापत के शैली का एक मिश्रन दिखाता है अगला हमारे पास तेली का मंदिर है जो नोवी शताबदी का एक उतकरिष्ट मंदिर है जो सुन्दर नकाशी से सजाया गया है और मनमोहक सास बहु मंदिरों को देखना न भूलें जो अपनी नाजुक वास्तुकला और प्रेम और भक्ती की दिल्चस्प कहानियों के लिए जाने जाते हैं मांडू किले के प्रिशे अपने अगले गंतव्य की ओर बढ़ते हुए हम खुद को मांडू किले में पाते हैं एक ऐसी जगह जहां इतिहास रोमांस के साथ सहचता से खुल मिल जाता है मालवा पठार के उपर स्थित यह किला हमें सुल्तानों और राजकुमारियों के युग में वापस ले जाता है आएए इसके काला तीप गलियारों में घूमें और इसके छिपे हुए रतनों को उजागर करें जहाज महल और होशंग शाह का मकबरा शांदार जहाज महल को देखें एक ऐसा महल जो पानी पर तैरते जहाज जैसा दिखता है यह एक बार सुल्तानों के लिए एकांतवास था जो उन्हें राहत और शांती प्रदान करता था और यहां हमारे पास होशंग शाह का मकबरा है जो अफगान वास्तुकला की एक उत्कृष्ट करती है जिसके बारे में कहा जाता है कि इसने प्रतिष्ठित ताजमहल को प्रेरित किया लेकिन वह सब नहीं है मांडो किला रानी रूपमती और सुल्टान बास बहादूर की दुखत प्रेन कहानी के लिए भी जाना जाता है जो इस मुहब जगह में रोमांस की आभाजोडता है मलिक अल्टूनिया का मकबरा असीरगड किले के अंदर हमें दिल्ली सल्तनक की पथप्रदर्शक महिला शासक रजिया सुल्तान के बहादूर पती मलिक अल्टूनिया का मकबरा मिलता है किले में बहादूरी, विजय और इतिहास की गूंज की कहानिया है अलांकि यह अपने समक्षों की तुलना में कम ज्यात हो सकता है असीरगड किला उन लोगों को आकरशित करता है जो प्राचीन काल के सार की तलाश करते हैं असीरगड किले के द्रिशिक सक्पुरा रेंज के बीच बसे असीरगड किले के रननीतिक गड़ में ले जाने की तयारी करें यह किला अंकिनत लड़ाईयों और शौर्य की कहानियों का गवाह रहा है इसकी भव्य दीवारें और रननीतिक सुरक्षा इसके एतिहासिक महत्व का प्रमाण है मेरे साथ जुड़े क्योंकि हम इन प्राचीन दीवारों के भीतर छिपे रहसियों का पता लगाते हैं और्चा किला परिसर के द्रिशे इसके बाद हम खुद को और्चा के आकरशक शहर में पाते हैं जहां एक किला परिसर है जो हमें राजपूर्ट भव्यता के स्वर्ण युग में वापस ले जाता है और्चा किला परिसर वास्तुकला के चमतकार और सांस्कृतिक विरासत का खजाना है आईए जानते हैं इस मनोरम जगह के रहसियों के बारे में जहांगीर महल और राम राजा मंदिर जहांगीर महल की भव्यता को निहारें समराट जहांगीर की यात्रा के उपलक्ष में बनाया गया महल इसकी उठकृष्ट वास्तुकला युग की कलात्मक प्रतिभा को दर्शाती है और राम राजा मंदिर को देखना न भूले, जहां भगवान राम को राजा के रूप में पूजा जाता है इन संग्रच नाओं में राजपूत और मुगल स्थापत्य शैली का मिश्रण आपको विस्मय में छोड़ देगा चंदेरी किला हमारा अंतिन गंतव्य हमें एक पहाड़ी की चोटी पर चंदेरी किले तक ले जाता है जो उस छेतर का संरक्षक है, जो सदियों के इतिहास का साक्षी है यह किला अपने सामरिक स्थान के साथ लड़ी गई लड़ाईयों और भूमी को आतार देने वाली किमबदंतियों की कहानिया बताता है आए प्राचीन योध्धाओं के नक्षेक दम पर चलते हैं और चंदेरी किले के रहसियों का पतालगाते हैं कोशक महल और जामा मस्जिद किले के भीतर हम राजसी कोशक महल की खोज करते हैं जो एक वास्तुशिल्प कृती है जो हमें इसकी भव्यता से प्रभावित करती है और यहां हमारे पास जामा मस्जिद है जो एक भव्य मस्जिद है जो इंडो इस्लामिक स्थापत के शैली को दर्शाती है चंदेरी किला साहस और सहन शील्टा के प्रतीक के रूप में खड़ा है इसकी प्राचीन दिवारों के माध्यम से बहादुर योधा रानी पदमावती की कहानिया गूजती है